प्रिय बंधुओं, कल एक बहुत ही अजीबो-गरीब नज़ारा देखने को मिला। समझ नहीं आ रहा था मैं रोऊं या हंसूं। भारत के एक बहुत मुख्य प्रदेश जिसका व्यक्ति हर जगह मिलता है, चाँद पे भी मिल गया हो तो कोई आश्चर्य की बात नहीं, वो बिहार है। बिहार के मुख्यमंत्री का, नीतीश कुमार जी का, भारत का यान चंद्रमा पे पहुँचा है, CHANDERYAN-3, उस पे जो रिएक्शन देखा, मैं नहीं जानता उसको मैं हास्यास्पद कहूँ या दुखी हुई हूँ या मैं यह समझूं कि वह एक ऐसे व्यक्ति का रिएक्शन है जिसको या तो डिमेंशिया हो चुका है या फिर वह अल्जाइमर के चपेट में आ चुका है। उनकी भाव भंगिमा कुछ ऐसी थी जो लगता था शायद वो अल्जाइमर या डिमेंशिया के निश्चित रूप से एक मरीज बन चुके हैं। अगर ये वास्तविकता है तो उनको पॉलिटिक्स में रहने का कोई अधिकार नहीं है। अब ये सामाजिक सेवा का जो एक आडंबर खो उन्होंने अपने ऊपर डाला था, उसको अब उतार देना चाहिए। और ये तीन दोस्त, लालू प्रसाद यादव, नीतीश कुमार और राम बहादुर राय, जो कि कुछ समय तक पहले तो अब भी हो सकता हूँ इंदिरा गांधी सांस्कृतिक शोध संस्थान के डायरेक्टर थे, इन तीनों को अपने लवादे खोल देने चाहिए, उतार देना चाहिए, क्योंकि इन्होंने तीनों ने अपना राजनीतिक जो सफ़र है वो एक ही साथ, एक ही जेल से, एक ही जेल के कमरे से किया। वो था अपॉर्चुनिटी जो बहुत, जिसने बहुत से लोगों को नेता बनने का एक मौका दिया और हमने भी उसको विटनेस किया। विटनेस ही नहीं किया, उसमें बहुत कुछ सहयोग भी किया। मैं उस वक्त All India Institute of Medical Sciences में ऑलरेडी असिस्टेंट प्रोफेसर बन चुका था जब ये सारा विप्लव चल रहा था हिंदुस्तान में जयप्रकाश नारायण की लीडरशिप में।
इंदिरा गांधी ने इमरजेंसी लगाई और इन लोगों का भाग्य का उदय हुआ। बहुत से नेताओं का भाग्य उदय हुआ। मुझे आज कुछ समझ आता है कि शायद इंदिरा गांधी के अगेंस्ट में कॉन्स्पिरेंसी रही हो, कि मैं देख रहा हूँ कि आज कोई भी हिंदुस्तान का हिस्सा, भाग, प्रभाग, डिपार्टमेंट ऐसा नहीं है जो पॉलिटिक्स से ग्रसित नहीं है। प्राय प्राय सभी देशों में ऐसा होता है। इवन ओपिनियन मेकिंग भी एक पॉलिटिकल एक्टिविटी होती है। ये उस समय की उपज है जब लोगों ने निर्णय लिया कि हमने इंदिरा गांधी को हटाना है और उसमें कोर्ट का सहारा लिया गया। कोर्ट कचहरी कुछ नहीं है, वो भी लोगों की इच्छा है। वो लोगों की इच्छा को ज़ाहिर करते हैं, वो इसी समाज से आते हैं। मेरा ही एक भाई जज जज बनता है, मेरा ही एक भाई पुलिस में जाता है, मेरा ही एक भाई वकील बनता है और मेरा ही भाई एक राजनीति में जाता है। हम इनमें से किसी को भी अलग नहीं कर सकते, ये सब एक दूसरे से मकड़े की जाली की तरह उलझे हुए हैं, एक दूसरे से संबंधित है। तो शायद इंदिरा गांधी की वो इमरजेंसी लगाना, वो उनको दृढ़ संकल्प को दर्शाती थी, तो उनके विपरीत एक जजमेंट निकलवा करके उनको एक ऐसी असमंजस की परिस्थिति में बैठाना शायद एक विपक्ष का काम उस वक्त विपक्ष का, विपक्ष की सोच का काम रहा होगा। मैं किसी को किसी को सपोर्ट नहीं कर रहा। मैं ये नहीं कह रहा कि उस वक्त जनसंघ में या उस वक्त के कांग्रेस में या उस वक्त की किस पार्टी ने क्या किया, वो मेरा विषय नहीं है, क्योंकि मेरा उनसे कोई संबंध भी नहीं है। मैं एक निष्पक्ष रूप से एक नागरिक, वो नागरिक जिसके लिए सब पार्टियाँ चिंता कर रही हैं कि इसका उत्थान कैसे किया जाए, तो मैं तो सबके फायदे में होना चाहिए, लेकिन होता उल्टा है, मेरा हमेशा नुकसान होता है। ये सब राजनीतिक पार्टियाँ जितनी भी बनी हैं, उनका उदय लोगों के भले के लिए हुआ, मेरे भले के लिए, मैं जनता हूँ, मेरे भले के लिए हुआ, लेकिन ये कर किया इन्होंने आज तक उल्टा है। मुझे नहीं लगता मोदी से पहले कोई व्यक्ति ऐसा सोचने वाला आया हो कि मैंने लोगों का कुछ करना है। यह एक व्यक्ति ऐसा तो है, कम से कम ये सोचता है, वो गलत कर रहा हो एक अलग बात है, सही कर रहा है वो गलत अलग अलग बात है, सही या गलत का प्रश्न अलग है, पर उसकी इच्छा तो है।
आदमी उसी ढंग से करेगा जितना उसका सामर्थ्य है, जितनी समझ है। और उस वक्त में कुछ राजनीतिक समझ है, ऐसा लगता है। मैं गलत भी हो सकता हूँ। लेकिन उसकी इच्छा जो इच्छा जो है मन की, वो बिल्कुल ज़ाहिर होती है। लेकिन इन लोगों का क्या, नीतीश को क्या कहें हम? मेरी ही उम्र के होंगे, एक आध साल छोटे बड़े होंगे, पर अब उसमें क्या कहूँ? दूसरे एक राजस्थान के मंत्री, चारना या कुछ इस तरह का नाम था, उनका तो मुझे सुनकर के ऐसे लगा कि जैसे वो इस दुनिया में रहते ही नहीं। अगर उनके ज्ञान का स्तर ये है, अगर उनकी अवेयरनेस का स्तर ये है, तो उन्हें तुरंत पॉलिटिक्स छोड़ देनी चाहिए, क्योंकि इस समाज के लिए वो कुछ भी नहीं कर पाएँगे। वो खुद अपने सिवाय किसी और का कुछ नहीं कर पाएँगे इस तरह की मानसिकता के कारण। जिस व्यक्ति को ये पता नहीं कि चंद्रयान में व्यक्ति यात्री <laughs> नहीं गए हैं या वो यात्रियों का वो धन्यवाद दे रहा है, क्या अपेक्षा करते हैं कि उसका आईक्यू या उसकी मेंटल कैपेसिटी कितनी होगी? या उस चीफ मिनिस्टर का भी एक स्टेटमेंट न आना और ऐसे एक अपने साधारण साथी को भेज देना जिसको कुछ ज्ञान नहीं है, ये दोनों की ज़िम्मेदारी उतनी ही बनती है जितनी चांदना के। उन्होंने उसके बाद कोई खंडन भी नहीं किया, कोई स्टेटमेंट भी नहीं दिया, कोई कंसर्न भी नहीं दिखाया। ये क्या परिस्थिति है? हम किन और कैसे लोगों के बीच में रह रहे हैं? ये लोग कितने गिरे हुए इन गिरे, ये लोग कितने राजनीतिक लोग कितने मानसिक स्तर के हैं, वो सब देखने को मिलता है राजनीति में। लेकिन प्रश्न यही है कि राजनीति में अगर पढ़े लिखे लोग भी आते हैं तो वो अनपढ़ हो जाते हैं, वो पढ़ाई अपनी घर घर ही छोड़ के आते हैं। यहाँ तो वो सिर्फ लोगों को बेवकूफ़ बनाने का एक तंत्र ढूंढते हैं कि कैसे लोगों को बेवकूफ़ बना करके उनसे वोट लिए जाएं। उनको किसी की चिंता नहीं है, उनको सिर्फ अपनी चिंता है। वो एक ईगो की बीमारी से, एक डिस्प्लेस्ड ईगो से वो ग्रसित हैं।
वो उसको नहीं छोड़ पाते हैं। इसलिए उनका मान अपमान कुछ नहीं है उनके लिए। वो मान अपमान सम्मान से ऊंचे हैं। वो गीता के स्थित प्रज्ञा की परिस्थिति में है, इसलिए अब उन्हें क्या कहें। तीसरे एक और महानुभाव जो अपने जाने जाते हैं, अपने आप को वैसे राजपूत कहते हैं, अपने आप को वो बहुत समझते हैं कि लेकिन राजपूतों वाले लक्षण तो कोई नज़र नहीं आते। राजपूत समाज जिसने हमारी वर्षों तक रक्षा की है, राजपूत समाज जिसके जिसके ऊपर हमें गर्व है, राजपूत समाज जो इस धरती की धरोहर है, राजपूत समाज समाज जिसने इस धरती की स्पार्टास की तरह रक्षा की है। अगर यूरोप में यूरोप के अंत में, यूरेशिया के शुरू में स्पार्टास थे ग्रीक टाइम में, तो हमारे पास क्षत्रिय थे। उन्होंने उनकी रक्षा की, हमारे सारे साम्राज्य वैलियों की इन्होंने रक्षा की। ये हमारे सबसे बड़े रक्षक थे, ये हिंदू धर्म के सबसे बड़े रक्षक। मैं पाथ नहीं राखी रन में बैरियर खून बहावन ने, मैं बहुत लड़ा बचावन ने हिंदवानी चोटी ने। वो महाराणा प्रताप उनके वंशज हैं। दुख होता है, बहुत दुख होता है कि महाराणा प्रताप के वंशज आज इस तरह के स्टेटमेंट, इररिस्पॉन्सिबल बातें करते हैं, देश हित की बातें नहीं करते हैं, जिनका एक बड़ा फॉलोअर समाज आज भी पूरे यूरोप में, अमेरिका में, कनाडा में, सब जगह जिप्सी के नाम से जाना जाता है। ये वो राजपूत हैं जिन्होंने हिंदू साम्राज्य के लिए कि जब तक हिंदू साम्राज्य नहीं होगा हम हिंदुस्तान वापस नहीं आएंगे, गाड़े पे चलेंगे, गाड़ियाँ लोहार लोहार कराए और घूमते रहे दुनिया भर में। आज उनकी संख्या यूरोप मात्र में ही एक और दो करोड़ के बीच में है। वाइट रेस के अंदर ही एक और दो करोड़ के अंदर है। यहाँ कितने हैं हम जानते नहीं, मुझे नहीं लगता किसी ने सेंसस निकाली होगी। वो बेचारे सड़क पे बैठे हैं। उन्होंने हमने उनका अपना ये जीवन यापन का जो ढंग उन्होंने उस वक्त अपनाया था उसको तो छुड़वा दिया, अब फुटपाथ पे बैठा दिया। वो फुटपाथ पे बैठे हैं। इतने त्यागी लोगों के रिप्रेजेंटेटिव हमारे एक मध्य प्रदेश स्टेट के छोटे राजा, उनके मुख से सुनकर के बहुत दुख होता है। वो तो बातें हमेशा उल्टी कहते हैं, सीधा जैसे कहना भूल ही गए हैं। ये लोग कैसे हैं मुझे समझ नहीं आता। आप वो आप किसी भी चीज़ में सुखी नहीं है। हम भारत के किसी भी प्रोग्रेसिव काम में सुख को भोगना नहीं चाहते, उसमें सुख का आनंद नहीं लेना चाहते। आपको हमारा नुकसान करके ही आनंद मिलना है।
ये कैसे लोग हैं जो हमें नुकसान होने पर खुश होते हैं कि अब तो वोट हमें मिलेंगे, क्योंकि इस गवर्नमेंट के हाथों से नुकसान हो गया तो अब वोट ये हमको देंगे। कैसे लोग हैं? मुझे दुख होता है मैं कैसे लोगों के बीच में रह रहा हूँ। मुझे दुख होता है कि मेरे कैसे राजनीतिक नेता हैं। मुझे दुख होता है कि कैसे लोगों को के हमारे यहाँ फॉलोअर भी हैं, इनके फॉलोअर भी हैं। मुझे अपने मुस्लिम भाइयों पे बहुत दुख होता है क्योंकि ज़्यादातर वही लोग इनको सपोर्ट करते हैं कि तुम क्यों सऊदी अरब में अपनी उम्मीद लगाए बैठे हो। सऊदी अरब तुम्हें कह रहा है कि नहीं हो, हम हम, हम तुम्हारे हैं। वो अपने आप को रिफॉर्म करने में लगा है और तुम उनकी चौदह सौ सोलह पुरानी संस्कृति में अपनी आइडेंटिटी ढूंढ रहे हो। अरे तुम्हारी आइडेंटिटी इसी भारत में है, तुम्हारी आइडेंटिटी इसी धरती पे है। तुम दस हजार साल से इसी धरती पर रह रहे हो। ये धरती तुम्हारी है, ये देश तुम्हारा है, ये राष्ट्र तुम्हारा है, ये लोग तुम्हारे हैं, यहाँ की संपदा तुम्हारी है, सब कुछ तुम्हारा है। तुम इसको बाहर क्यों ढूंढ रहे हो भाई? कस्तूरी की मृग की तरह क्यों पागल होकर के तुम इधर उधर ढूंढ रहे हो? तुम्हें कहीं कुछ नहीं मिलना है। उस मक्का को छोड़ो, अपना मक्का यहीं बनाओ। अरे वो हिंदुस्तानी हिंदू मॉरिशस में रहते हैं, वो गंगा में स्नान करने के लिए वो यहाँ नहीं आते, उन्होंने अपनी गंगा वहीं बना ली है, वहीं एक गागर गंगा सागर बना लिया और उसी में नहा करके वो खुश हैं और वो कह, कहते हैं कि यह हमारे गंगा के तुल्य है। जहाँ जहाँ तुम रहते हो उस धरती से प्यार करो। ये सारी धरती तो एक है, किसने बांट रखी है? हमने फालतू में लकीरें खींच रखी हैं इसके ऊपर। धरती तो हमारी सारी एक ही है। और वसुंधरा हमारी माता वसुंधरा है। उस वसुंधरा में हमारे हाथ में एक हिस्सा भारत के नाम से आया है, इसलिए हम उससे माँ कहते हैं। वैसे तो हमारी सारी वसुंधरा हमारी माँ है, ये पृथ्वी हमारी माँ है। भारत माँ हमारी इसलिए माँ है क्योंकि ये पृथ्वी हमारी माता है। भारत कोई पृथ्वी से अलग नहीं है, सऊदी अरेबिया से अलग नहीं है, तुम्हारे किसी भी इस्लाम वाले देश से अलग नहीं है। हम एक है, सबके सब एक है। तुम क्यों दुराव लेके घूमते हो? तुम क्यों हर बात में अपने अलग एग्जिस्टेंस को बताना चाहते हो? तुम क्यों अपनी पहचान को हम पे थोपना चाहते हो?
तुम क्यों अपने अप, अपने आप को महत्वपूर्ण सिद्ध करना चाहते हो? तुम क्यों अपने आप को हमसे एक अलग एंटिटी बना करके और अपने अहंकार बस हमारे हर त्योहार को उसमें विघ्न डालना चाहते हो? क्यों? सोचो, ये देश तुम्हारा है, हम तुम्हारे हैं, ये धरती तुम्हारी है, यहाँ का पेड़ पौधा तुम्हारा है, हर व्यक्ति तुम्हारा है, तुम भारत के लोगों में से एक हो। उसके बाद हम दुनिया के लोगों में से एक हैं। दुनिया हमसे अलग नहीं है, हम पूरी दुनिया को उतना ही प्यार करते हैं जितना अपने लोगों को प्यार करते हैं। लेकिन जैसे एक आदमी घर बनाता है और उस घर से उसको प्यार होता है, वैसे ही भारत हमारा घर है, हमें उससे प्यार है, जान से ज़्यादा प्यार है। और अगर उसके लोगों से आपको प्यार नहीं है तो उस घर से प्यार का मतलब क्या? घर तो लोगों से बनता है ना। तो भारत तो हम लोगों से मिला ना, हम सब मिलकर के भारत हैं। जो भारत माता हम कहते हैं वो हम सब मिलकर के, हमारी संयुक्त आत्मा एक भारत माता है। ये खाली पृथ्वी का टुकड़ा तो है ही, लेकिन उसके साथ में ये उज्बेकिस्तान से लेकर के कन्याकुमारी तक रहने वाले लोग, ये भारत माता है। बॉम्बे से कलकत्ता कलकत्ता और उज्बेकिस्तान से लेकर के और कन्याकुमारी तक रहने वाले लोग, ये भारत माता है, उनकी संयुक्त आत्मा भारत माता है। भारत माता कहने का अर्थ ये है कि यहाँ के एक एक व्यक्ति, एक एक कण, एक एक पत्ते को मैं प्यार करता हूँ, उसको माँ के समान समझता हूँ। और माँ है, हमें सब कुछ वही दे रही है, अन्न वही दे रही है, गेहूँ वो दे रही है, चावल वो दे रही है, हमारा पशु पक्षी, पशु जो जितने हैं सब उसी पे चरते हैं, उसी के कारण हम सब लोग जीवित हैं। आज पृथ्वी अगर नाराज हो जाए हम हमसे तो हम एक दिन भी जीवित नहीं रह सकते हैं। तो ऐसे ऐसे हमारा संवर्धन करने वाले को माता कहने में हमको शर्म आती है, मुझे तो तुम पे शर्म आती है। क्या चाहिए और मां से तुमको? वह मां सब कुछ आपको दे रही है जो चाहिए। गर्व से कहो इस भारत।